नमस्कार। गुजरात में कल शाम के पाँच बजे से आज शाम के पाँच बजे तक कुल जो पॉजिटिव केसेस कोविड 2019 के आए हैं तीन सौ चौहत्तर, थ्री सेवन फोर, और आज एक सौ छैंतालीस जितने लोग बिल्कुल उनकी जो इलाज थी, चिकित्सा थी, सफलतापूर्वक पूर्ण करके ये लोग अपने घर वापस गए हैं। और अगर इस अंक को जोड़ा जाए अभी तक के जितने लोग डिस्चार्ज हो गए, हमने हज़ार का अंक उसे क्रॉस कर लिया है। एक हज़ार बेतालीस जितने, बयालीस जितने लोग, वन थाउजेंड फोर्टी टू, एक हज़ार बयालीस जितने लोग बिल्कुल साजा होके, ठीक होके घर वापस चले गए हैं। और जो आज कोविड की ट्रीटमेंट के दरमियान जो दुखद अवसान हुए हैं, उसमें चार ऐसे लोग हैं जिनका प्राथमिक मृत्यु का कारण कोविड 2019 कह सकते हैं, लेकिन 24 ऐसे लोग हैं कि जिनको पहले से और गंभीर अन्य बीमारी थी और कोविड का भी संक्रमण, क्योंकि उनकी रोग प्रतिकारक शक्ति कम थी इस कंडीशन की वजह से, और उनको कोविड का संक्रमण लग के वो, वो भी एक सेकेंडरी कॉज ऑफ डेथ, यानी कि, अ, मृत्यु का एक अन्य कारण पर भी रहा है और उस तरह से इनका, इनकी दुखद मृत्यु हुई है। आज जो पॉजिटिव केसेस हैं, खास करके अहमदाबाद में दो सौ चौहत्तर, वडोदरा में पच्चीस, सूरत में पच्चीस, गांधीनगर तीन, पाटन एक, बनासकांठा सात, मेहसाणा में इक्कीस, बोटाद तीन, दाहोद एक, अरवली एक, महिसागर दस, देवभूमि द्वारका तीन, ऐसे करके तीन सौ चौहत्तर जितने केसेस हमारे पॉजिटिव आए हैं। और अभी जो एक्टिव केसेस हैं उसमें से चार हज़ार पैंसठ ऐसे लोग हैं कि जो बिल्कुल स्टेबल हैं और इकतीस ऐसे लोग हैं जो वेंटिलेटर पर हैं, और जैसे कहा गया है एक हज़ार बयालीस ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल डिस्चार्ज होके वापस घर चले गए हैं। अभी तक के जो कुल टेस्ट हुए हमारे एटी थाउजेंड सिक्सटी, ऐशी हज़ार, अस्सी हज़ार साठ जितने टेस्ट हुए हैं, और आज के दिन में पाँच हज़ार नौ सौ चौवालीस केसेस हमने टेस्ट किए हैं। तो इस तरह से विगत है। जो खास करके सबसे अनुरोध करेंगे कि आपके विस्तार में, गांव में या म्युनिसिपल शहर, शहरी इलाकों में भी अगर बाहर से कोई भी आते हैं तो हम सबका एक फ़र्ज बनता है, हमारे परिवारजनों भी अगर ऐसे बाहर से आते हैं तो उनको बिल्कुल हमें सबको कोऑपरेट करना है कि क्वारंटीन में रखा जाए, जिससे कि उनकी संक्रमण, उनके अगर उनको संक्रमण हुआ हो तो और लोगों को बिल्कुल न लगे। और ये जहाँ जहाँ इसमें ज़रा भी त्रुटि रहती है तो संक्रमण फैला जाता है, ऐसे हमने देखा भी है।
और सबसे अनुरोध करेंगे कि इसमें पूरी सहायता दें। आज दो और बात कहना चाहेंगे कि आरोग्य सेतु ऐप, ये हमने सब लोगों के अपने जहाँ जहाँ तक हमारी पूरी आबादी में सभी अपने अपने मोबाइल्स में इसे डाउनलोड न करें, इसका सुरक्षा कवच हम सबको नहीं मिलेगा। फिर से सबसे अनुरोध है कि जितने भी लोग पॉजिटिव हैं, कॉन्टैक्ट्स हैं और अन्य सामान्य नागरिक सभी इसको डाउनलोड करें तो बेहतर और बहुत ही उत्तम उम्दा हमें सबको लाभ मिलेगा कवच। जहाँ तक आयुष के उपचार का सवाल है, हमारे यहाँ जितने भी समरस हॉस्टल में जो कोविड के पॉजिटिव केसेस हैं उनमें से भी 671 जितने लोगों की सहमति लेके उनको काउंसलिंग करके उनकी पसंदगी के मुताबिक उन्हें या तो आयुर्वेद या फिर होम्योपैथी के जो ट्रीटमेंट है, जो दवाई है रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने के लिए, वो दी गई है। इसी तरह से हमारे जो फंक्शनरीज, हमारे जो कर्मचारी गण काम करते हैं, क्योंकि वो भी संक्रमण के साथ के नज़दीक उन्हें भी आना पड़ता है, तो ऐसे लोगों को भी खास करके बीएसएफ में जितने हैं पुलिस के फंक्शनरीज, 1100 जितने फैमिलीज़ में भी हमने इस तरह से आयुष के जो दवाई हैं इससे उनकी रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़े, इसके लिए काम किया है। और अभी तक ये होम्योपैथी की जो आर्सेनिकम एल्बम है और उसी तरह से आयुर्वेद की भी जो दवाई है उकाड़ा, बहुत ही लोगों की तरफ से इसके लिए एक डिमांड शुरू हुई है, अच्छी बात है और हम लोगों ने बहुत ही बड़े पैमाने में इसको डिस्ट्रीब्यूट करने का काम किया है। अहमदाबाद में दानी लिमड़ा के विस्तार में भी वहाँ के जो स्थानिक दाता हैं जैसे जगदीश भाई दोषी, उनके सहयोग से होम्योपैथी के टैबलेट्स और वैसे ही बहरामपुरा में भी दस हज़ार जितने डोजेस, दानी लिमड़ा में भी चार हज़ार जितने और जमालपुर के विस्तार में भी तीन हज़ार जितने टैबलेट्स का वितरण वहाँ के स्थानिक लोगों को भी साथ में रख के उनकी भी एक कंट्रीब्यूशन के साथ ये बहुत ही अच्छी तरह से हमारी टीम कर रही है। तो आप सबसे अनुरोध है कि खास अपना ख्याल रखें, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें और बहुत ही महत्व की बात है कि जितने हमारे घरों में जो बड़े वयस्क लोग हैं, पचास साठ वर्ष की उम्र के आयु से भी हम लोग जो बड़े हों, हमें भी अपनी सुरक्षा कवच बनाए रखना है और ख़ास करके जितने भी लोग कोमॉर्बिड हों, हमें भी अपनी सुरक्षा कवच बनाए रखनी है जिससे कि हम संक्रमित न हों। नमस्कार।